हमने आपको उस दिन पढ़ाया था बीए सेकेंड ईयर का जो ऑब्जेक्टिव प्रश्न पत्र है, उसी से आगे की श्रृंखला में कविता है, जो भरा नहीं है भावों से, बहती जिसमें रसधार नहीं, वो हृदय नहीं है पत्थर है जिसमें स्वदेश का प्यार नहीं। उक्त पंक्तियां किस कवि की हैं? तो ये गया प्रसाद शुक्ल सनेही, सनेही उपनाम से कविताएं लिखते थे और ये त्रिशूल, त्रिशूल उपनाम से भी कविताएं लिखते थे। ठीक है, तो ये त्रिशूल उपनाम से भी कविताएं लिखते थे। गया प्रसाद शुक्ल सनेही इनका नाम था, इन्होंने ये लिखा था। परमात्मा की छाया आत्मा और आत्मा की छाया परमात्मा में, यही छायावाद है। इस ये परिभाषा छायावाद की है, इतना आप ध्यान रखिए। दी किसने? डॉक्टर रामकुमार वर्मा ने दी। ये परिभाषा छायावाद की परिभाषा है। परमात्मा की छाया आत्मा और आत्मा की छाया परमात्मा में पड़े, यही छायावाद है। <clears throat> इसे डॉक्टर रामकुमार वर्मा ने कहा था। ठीक है, अब अगला क्वेश्चन, इसका आंसर नहीं दिख रहा आपको, ठीक है, अंदाजा लगाना। मानव अथवा प्रकृति के सूक्ष्म किंतु व्यक्ति सौंदर्य में आध्यात्मिक छाया का भान मेरे विचार से छायावाद की एक सर्वमान्य व्याख्या हो सकती है। यह कथन किसका है? यहाँ भाव नहीं है, यहाँ है भान, भा और ना, आध्यात्मिक छाया का भान। किसका कथन है? तो आपको मैं ट्रिक दे रहा हूं, ये जो भान का ना है ना, इस ना के नाम से जो व्यक्ति है उसी ने कहा। तो इसे काट दो, इसे काट दो, बचा नगेंद्र और नंदुलारे। ठीक है, अब आप नगेंद्र को भी काट दो, ये भी कट गया, ये भी कट गया, अब बचा क्या? नंदुलारे वाजपेयी। तो आध्यात्मिक छाया का भान जहां भी मिल जाए आपको ये पंक्ति, आप सीधे सीधे नंदुलारे वाजपेयी ठोंक दीजिए। फिर है, मैंने मैं शैली अपनाई, देखा एक दुखी निज भाई, और दुख की छाया पड़ी हृदय में झट उमड़ वेदना आई। तो वेदना की बात निराला करते हैं। निराला की जो सरोज स्मृति, एक इनकी सरोज स्मृति जो है, शोक गीत एक प्रकार का हिंदी में है सरोज स्मृति। इन्होंने अपनी बेटी सरोज पर लिखा था। खड़ी बोली का प्रथम महाकाव्य कौन सा है? तो खड़ी बोली का प्रथम महाकाव्य प्रिय प्रवास है। प्रयोगवाद का प्रारंभ कब से माना जाता है? ठीक है, तो आप आंसर तो देख लीजिए, आंसर मैं नहीं दिखाऊंगा आपको। अब मैं बताता हूं आपको प्रयोगवाद का प्रारंभ कब से माना जाता है और क्यों माना जाता है। देखिए, प्रयोगवाद का प्रारंभ माना जाता है तार सप्तक के प्रकाशन से। और तार सप्तक में सात कवि थे, प्रकाशनकर्ता अज्ञेय जी थे। तार सप्तक 1943 में छपा या प्रकाशित हुआ। तो जब तार सप्तक से प्रयोगवादी काव्यधारा का प्रारंभ माना जाता है, तो अब आपको यही देखना है कि तार सप्तक 1943 में छपा और 1943 में ही आपका प्रयोगवाद प्रारंभ हुआ, क्योंकि वे सात प्रयोगवादी कवि थे। <clears throat> मैं मेरे दूसरे चैनल पर एक वीडियो पड़ा है जिसका नाम हिंदी व्याकरण द्रुम है, उस पर पड़ा है, तो उस वीडियो में आपको पूरा तार सप्तक मिल जाएगा। फिर तार सप्तक का प्रकाशन अभी हमने चर्चा की, तैतालीस अभी चर्चा की थी। तार सप्तक संपादक, इसकी भी चर्चा हमने की, तो ये अज्ञेय हैं। कितने तार सप्तक थे? चार। आंखें बंद करके आप चार सप्तक, तार सप्तक यानी कि चार सप्तक, चार तार सप्तकों का प्रकाशन हुआ था। चार सप्तकों का प्रकाशन हुआ था, जिसमें प्रथम सप्तक का नाम जो था वो तार सप्तक था। फिर पहला प्रथम सप्तक किसी का नाम नहीं था, तार सप्तक, द्वितीय तार सप्तक, तृतीय और चतुर्थ, प्रथम किसी का नाम ही नहीं था। द्वितीय तार सप्तक का प्रकाशन आठ जोड़िए, तैतालीस में आठ जोड़ेंगे कितना बचेगा? इक्यावन। तैतालीस में आठ इक्यावन और इक्यावन में आठ उनसठ, ऐसे चलेगा। ठीक है, फिर अगले पृष्ठ पे देखिए, प्रिय प्रवास, अयोध्या सिंह उपाध्याय हरि औध, इसका प्रकाशन वर्ष क्या है? 1914 में प्रिय प्रवास का प्रकाशन हुआ था। कामायनी प्रसिद्ध हैं, कामायनी के प्रसाद हैं, प्रसाद यानी जयशंकर प्रसाद। ठीक है, प्रगतिवादी साहित्य का मूल आधार क्या है? मार्क्सवाद। प्रगतिवाद और मार्क्सवाद दोनों, लेकिन अरविंद दर्शन से पंत प्रभावित थे, ये भी आप ध्यान रखिए। और निराला जहां तक भी प्रभावित थे। और केदारनाथ अग्रवाल संबंधित हैं, कहां से संबंधित हैं? ये प्रगतिवाद से संबंधित हैं, क्योंकि ये प्रयोगवादी कवि नहीं हैं। श्वानों को मिलता दूध वस्त्र भूखे बच्चे अकुलाते हैं, माँ की हड्डी से चिपक के छुड़ जारे की रात बिताते हैं। रचनाकार रामधारी सिंह दिनकर, राष्ट्रकवि रामधारी सिंह दिनकर। कभी कुछ ऐसी तान सुनाओ जिससे उथल पुथल मच जाए, एक हिलोर इधर से आए, एक हिलोर उधर से आए। इसके रचनाकार बालकृष्ण शर्मा नवीन हैं। प्रगतिवादी साहित्य की विशेषता नहीं है।
तो इसका आंसर क्या होगा बताइए आप। इसका आंसर दा है, घोर अहमनिष्ठ व्यक्तिवाद। प्रथम तार सप्तक के कवि नहीं है, कौन नहीं है? प्रथम तार सप्तक में थे कौन? हाँ, अम्बा प्रज्ञाने, इतना सूत्र याद रखिए। मैंने बताया मेरे हिंदी व्याकरण द्रुम नाम के चैनल पे जाइए और वहाँ पे तार सप्तक खोजिए, आपको मिल जाएगा। फिलहाल मैं तार सप्तक की आपको लिंक दे दूंगा अपने डिस्क्रिप्शन में, वहाँ से आप पूरा तार सप्तक पढ़ सकते हैं और कोई हेडेक नहीं रहेगी आपको, बिल्कुल कंप्लीट हो जाएगा, आप दिक्कत किसी बात की नहीं रहेगी, तार सप्तक पूरा का पूरा कंप्लीट हो जाएगा आपका। फिर शमसे उसमें जितने कवि किस्में हैं, सात सात कवि सब में हैं, तो सातों सातों कवियों के नाम की ट्रिक है, बहुत आसानी से याद हो जाएगा। फिलहाल आप मेरे इसी चैनल के डिस्क्रिप्शन में एक लिंक है तार सप्तक की, उस पर क्लिक करके आप वो वीडियो पूरा देख डालिए, टेंशन रह ही नहीं जाएगी। प्रथम तार सप्तक के कवि नहीं है तो अमुभा प्रगिराने, अमुभा प्रगिराने, ठीक है, नरेश मेहता नहीं है। शमशेर बहादुर सिंह किस सप्तक के कवि नहीं है? तो ये किसके नहीं है? शमशेर बहादुर सिंह कवि हैं, मतलब किसके हैं? बाद द्वितीय के हैं। प्रयोगवादी काव्य की प्रवृत्ति है, उपयुक्त सभी हैं, क्योंकि नग्न यथार्थवादी चित्रण भी हुआ है प्रयोगवाद में, जीवन के प्रति असंतोष एवं निराशा भी।